जय हिंद साथियों। साथियों, आज हम लेकर हाजिर हैं कोर्स टू, जिसका नाम है कॉन्टेम्प्रोरी इंडिया और एजुकेशन, इसके मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तो दोस्तों, आज का क्वेश्चन है, आज का क्वेश्चन है महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर के शैक्षिक दर्शन को विस्तार पूर्वक बताइए। यानी कि इस क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर का क्या-क्या शिक्षा के बारे में कहना है, शिक्षा के क्षेत्र में उन्होंने क्या-क्या नींव रखी और क्या-क्या बातों को बताया गया इनके द्वारा, उसको हम लोग विस्तार से देखेंगे। तो चलिए साथियों, इसके आंसर की ओर बढ़ते हैं। तो आंसर जैसा कि देख पा रहे होगे, सबसे पहला हम लोग एक छोटा सा टॉपिक्स में इसको लिए हुए हैं, महात्मा गांधी के शैक्षिक दर्शन। तो चलिए इसके बारे में देखते हैं सबसे पहले कि महात्मा गांधी के शैक्षिक दर्शन क्या है। आंसर लिखा है, गांधी जी ने शिक्षा को अपने शब्दों में परिभाषित करते हुए कहा कि शिक्षा से मेरा अर्थ मानव या बालक के शरीर, आत्मा और मन मस्तिष्क का चहुमुखी विकास है। यानी महात्मा गांधी का ये मानना है, उनके अनुसार देखा जाए तो शिक्षा को अपने शब्दों में परिभाषित करते हुए ये बताया है कि शिक्षा जो है मानव का या बालक का शरीर, आत्मा और मन मस्तिष्क का विकास है। यानी कि शिक्षा जो है एक बालक का शरीर, आत्मा और बुद्धि सबका विकास है। वे बालक के शारीरिक, बौद्धिक, आध्यात्मिक और मानसिक विकास का आधार शिक्षा को मानते थे। यानी उनका कहना था कि कोई भी बालक के शरीर, शरीर के हिसाब से शरीर होना चाहिए, उसके पास बुद्धि होना चाहिए, उसके पास आध्यात्मिक और मानसिक विकास यानी कि सोचने समझने का क्षमता होना चाहिए, इसके आधार पर उन्होंने शिक्षा को माना है। महात्मा गांधी ने शिक्षा दर्शन में शिक्षा के सात आधारभूत सिद्धांत का वर्णन किया। यानी बोला गया कि महात्मा गांधी ने अपने शिक्षा दर्शन में टोटल सात आधारभूत सिद्धांत का वर्णन किया, वर्णन किया जो इस प्रकार है। यानी उनके अनुसार, महात्मा गांधी के अनुसार सात ठो आधारभूत सिद्धांत दिया गया जो शिक्षा के संबंध में था। चलिए उसको हम लोग देखते हैं, उसके नेक्स्ट पेज में है, इसको हम जूम कर रहे हैं ताकि आपको क्लियर दिख पाए। आई होप साथियों कि आप देख पा रहे होंगे।
चलिए तो एक एक करके हम डिस्कस करते हैं। पहला है, सात से चौदह वर्ष की आयु के सभी बालक बालिकाओं को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा मिले। यानी पहला जो उन्होंने आधार रखी शिक्षा के प्रति, तो उनका कहना था कि सात वर्ष से लेकर चौदह वर्ष तक लड़के लड़कियों को निःशुल्क शिक्षा मिले। दूसरा है, शिक्षा का माध्यम मातृभाषा में होनी चाहिए। इनका कहना है कि जो शिक्षा का लैंग्वेज होना चाहिए वो मातृभाषा में होना चाहिए, क्योंकि हमारा भारत का मातृभाषा हिंदी है तो हिंदी भाषा में होनी चाहिए। तीसरा है, साक्षरता और शिक्षा अलग-अलग है, इन्हें एक ना माना जाए। यानी उनका ये कहना है कि साक्षरता, साक्षरता का मतलब कोई सिग्नेचर करना सीख जाए उसको साक्षरता दर बोलते हैं, साक्षरता में शामिल किया जाता है। और शिक्षा का मतलब इन्होंने क्या बताया कि बुद्धि विकास, शरीर, आत्मा, मन का विकास, ये सब चीज़ होना चाहिए, तब उनके अनुसार शिक्षा बोला गया। तब बोल इनके अनुसार ये कहा गया कि साक्षरता और शिक्षा दोनों अलग-अलग है, एक में इसे न मिलाया जाए। चलिए उसके बाद है नंबर फोर, शिक्षा का उद्देश्य बालक में मानवीय गुणों का विकास करना है। यानी कि शिक्षा का उद्देश्य क्या है, तो बालक के मानवीय गुणों का विकास करना, यानी कि बालक में जो मानव का गुण होना चाहिए उसको विकास करना शिक्षा का उद्देश्य है। पांचवा इन्होंने क्या बताया कि बालक को ऐसी शिक्षा दी जाए जिससे उसका हृदय, मन और आत्मा का संतुलन विकास हो सके। यानी इनका ये कहना है कि बालक को ऐसी शिक्षा दिया जाना चाहिए जिससे उसका हृदय, आत्मा और मन सबका विकास हो। छठा उन्होंने क्या बताया, शिक्षा में स्थानीय उद्योग को माध्यम बनाया जाए। यानी बोल रहा है कि जो शिक्षा के क्षेत्र में जो आसपास के उद्योग वाले लोग हैं उनको जो है एक शिक्षा का माध्यम बनाना चाहिए, माने उनके द्वारा भी आ, मदद लेनी चाहिए। सातवां इन्होंने बताया, शिक्षा रोजगार परक हो, पढ़े लिखे बेरोजगार न हो। इनके द्वारा एक और बात दिया गया जो कि बहुत महत्वपूर्ण है कि शिक्षा जब आप प्राप्त कर रहे हैं तो इस शिक्षा के प्राप्त कर कर फिर भी आप अगर रोजगार ही रहेंगे तो उस शिक्षा का क्या वैल्यू होगा। इसलिए शिक्षा कैसा होना चाहिए, रोजगार परक होना चाहिए, माने उस शिक्षा प्राप्त करके आप ना कोई कोई ना कोई व्यवसाय बिजनेस शुरू कर सकें। तो इसीलिए बोला गया है ताकि पढ़े लिखे बेरोजगार न पाए, हो, न हो पाए। फिर आगे लिखा है, टॉपिक्स वाइज हम इसको क्लियर किए हैं। गांधी जी के शैक्षिक दर्शन का उद्देश्य। अब देखिए गांधी जी का शैक्षिक दर्शन जो बताया गया इसका मेन उद्देश्य क्या क्या था, तो इसका लिखा हुआ आगे, गांधी जी के शैक्षिक दर्शन के उद्देश्य निम्नलिखित है, मतलब कि उनका जो जो उद्देश्य था वो नीचे लिखा हुआ है। पहला है रोजगार का साधन, यानी कि शिक्षा हो, शिक्षा व्यवस्था होगा तभी अधिक से अधिक रोजगार मिल पाएगा। दूसरा है सांस्कृतिक लक्ष्य, यानी कि अगर संस्कृति को बता बचाए रखना है, धरोहर को बचाए रखना है, उसमें शिक्षा की बहुत भूमिका होनी चाहिए।
फिर लिखा हुआ है तीसरा, बालक का समग्र विकास, यानी कि बालक का समुचित विकास होना चाहिए। ये नहीं कि किसी का शरीर का विकास हो गया और बुद्धि का विकास हुआ ही नहीं, शिक्षा प्राप्त किया ही नहीं, तो उसका कोई मतलब निकलता है। मान लीजिए कि शारीरिक विकास नहीं हुआ, एकदम बौनापन ही है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा ज्ञानी है, तो इनके अनुसार इसको भी सही नहीं कहा गया है। इनके अनुसार ये कहा गया है कि आत्मा, शरीर, मन, बुद्धि और ये सब सभी का चहुमुखी विकास होना जरूरी है। नेक्स्ट है, गांधी जी ने नैतिक एवं चरित्रिक उत्थान वाली शिक्षा पर बल दिया। अब गांधी जी ने नैतिक शिक्षा, नैतिक शिक्षा और चारित्रिक, यानी कि चरित्र का भी शिक्षा होना चाहिए। अपना चरित्र, अगर आपके पास चरित्र आपका अच्छा है, सोच विचार अच्छा है, तो इसको भी उन्होंने शिक्षा पर ही बल दिया है। अगला है, गांधी जी ने शिक्षा का पांचवा उद्देश्य मुक्ति को बताया है। वे सत्य और ईश्वर प्राप्ति के शिक्षा के साथ संयोजन, यानी कि इनके अनुसार ये भी बताया गया है कि आप शिक्षा तो ग्रहण कर ही रहे हैं, आप थोड़ा सा ईश्वर और भगवान का भी ख्याल रखें, आप सत्य पर भरोसा करें। सत्य और ईश्वर प्राप्ति के लिए भी शिक्षा का मुख्य योगदान है। फिर आगे बात करते हैं तो गांधी जी का बुनियादी शिक्षा की क्या विशेषताएं हैं, उनके बारे में भी यहाँ जिक्र किया गया है कि गांधी जी का जो बुनियादी शिक्षा है उसकी क्या विशेषताएं थी। तब इनकी कुल मिलाकर पांच विशेषताएं थी जिनमें प्रमुख थी, उनको हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो पहला कुछ इस तरीके से था, बुनियादी शिक्षा का पाठ्यक्रम सात वर्ष की अवधि का था, यानी कि बुनियादी शिक्षा तभी आपको मिल सकती थी जब आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए, सात वर्ष। दूसरा है, बुनियादी शिक्षा का आधार शिल्प था। अब जो भी बुनियादी शिक्षा का शुरुआत होता था तो शिल्प से होता था। शिल्प का माने चित्रकारी करके किया जाता था। इसलिए अक्सर पहले वाले लोग देखते होंगे कि बहुत कोई भी चीज़, मिट्टी का घर भी लोग बनाया करते थे ना, तो उसको ना गेट के पास कुछ ना कुछ चित्रकारी कर दिया जाता था लोगों के द्वारा। तो ये बुनियादी शिक्षा का ही एक महत्वपूर्ण भाग है, या फिर बुनियादी शिक्षा का ही ये असर बोल सकते हैं। तीसरा है शारीरिक श्रम को महत्ता। तीसरा उनका उद्देश्य था, विशेषताएं थी बुनियादी शिक्षा की कि आपको शारीरिक श्रम होना चाहिए, यानी कि आप शरीर से अगर आप आ, कोई काम करने में नाका नाकी करेंगे तो इस कैटेगरी में आप नहीं लाएंगे। तो उनका विशेषता था कि इससे क्या हो, शारीरिक श्रम हो, शारीरिक श्रम को यहाँ महत्ता बताया है। नंबर फोर है लड़के तथा लड़कियों के लिए समान पाठ्यक्रम की व्यवस्था। अब यहाँ विशेषता में एक और लिखा गया, चाहे लड़का हो या लड़की हो, उसको ना एक समान रूप से पढ़ाई देना चाहिए, पढ़ाई की व्यवस्था करनी चाहिए।
नंबर फाइव है, पाठ्यक्रम में धर्म और अंग्रेजी का कोई स्थान नहीं होगा। यानी कि पढ़ाते समय ये नहीं वहाँ पे होनी चाहिए कि ये इसका हिंदू धर्म का है तो इसको अलग ट्रीट करो, ये मुस्लिम धर्म का है तो, या इसीलिए यहाँ धर्म के नाम पर कोई स्थान नहीं होगा, माने कि पढ़ाते समय कोई धर्म से रिलेटेड बातें नहीं चलनी चाहिए और अंग्रेजी का कोई स्थान नहीं होगा। इसीलिए पहले के लोग जब होंगे उस टाइम सिक्स सेवन में चले जाते थे ना, तब ए बी सी डी वगैरह सीखा करते थे, लेकिन आज ये चीज़ नहीं है, आज ये चीज़ें बदल गई है। तो यहाँ हम लोग जो सीख रहे हैं वो गांधी के जी के द्वारा, गांधी जी के टाइम में जो जो हुआ करता था उनके द्वारा जो बोला गया है उसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, ना कि आज के डेट वाले के बारे में। फिर आगे लिखा है, महात्मा गांधी अपने शिक्षा दर्शन में शिक्षा के माध्यम से सर्वोदय समाज की स्थापना का सपना देखा है। यानी कि गांधी जी ने अपने शिक्षा दर्शन में शिक्षा के माध्यम से समाज को एक अच्छे दृष्टि से देखना चाहते हैं। उनके सर्वोदय समाज में परिश्रम का सम्मान होगा। यानी कि उनका ये कहना है कि अगर सभी समाज विकसित होंगे तभी मेरा भी विकास होगा। धन के बजाय परस्पर सहयोग और स्नेह की भावना होगी। यानी कि उनका कहना था कि धन के बजाय, यानी कि लोग कहते हैं ना कि अपने से सिर्फ मतलब रहते हैं, अपना धन कमाइए, अपना फैमिली को लेकर आगे बढ़िए, लोग इसी को मानते हैं। तो इनका कहना यह है कि धन के बजाय, धन पर ज़्यादा ध्यान न देकर एक परस्पर आप सहयोग करिए, शिक्षा के प्रति एक स्नेह की भावना लाइए, एक प्रेम की भावना लाइए। घृणा व पृथकता के स्थान पर हित के भाव होंगे। यानी कि घृणा, किसी के, के साथ कोई घृणा कर रहा है, कोई किसी के साथ गलत कर रहा है, तो इसके बदले में आप हित की कुछ बातें कीजिए जो समाज में सही है। लोग संचय के बजाय त्याग पर बल देंगे। यानी कि संचय का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ों के साथ झूठी वार्ता करना, तो उसको हटाकर आप जो है एक अच्छे चीज़ पर बल देंगे। आज के समाज में जिस तरह मानवता पैरों तले कुचली जा रही है, इससे यह कहा जा सकता है कि आज भी गांधी के सर्वोदय समाज की अवधारणा प्रासंगिकता है। यानी कि आज के डेट में देखा जाए तो कहीं ना कहीं मानवता कहाँ कुचली जा रही है, पैरों के नीचे कुचली जा रही है। यानी कि मानवता के रूप में लोग अपने मानव को सही ढंग से ट्रीट ही नहीं कर पा रहे हैं कि एक मानव का क्या गुण होना चाहिए। एक मानवता जो है ना, एक मतलब एक जानवर से भी आ, बोल सकते हैं कि निचले पैदान वाले मानव को ले गए हैं और उसके अनुसार उसको आ, उसके गुणों को दबाए जा रहे हैं। तो इसलिए उनका कहना है कि मानवता जो है पैरों तले कुचली जा रही जा रही है, इसलिए यह कहा जा सकता है कि आज भी गांधी के सर्वोदय समाज की अवधारणा प्रासंगिकता में है।
उनका मानना था कि धर्म लोगों में विवाद और झगड़ों से को जन्म देता है। बिल्कुल सही, गांधी जी का कहना था कि धर्म और जाति ये सब जो है इससे समाज में क्या होता है, धर्म और जाति की बातों को लाकर समाज में आपस में लोग विवाद करने लगते हैं, झगड़े झगड़े झगड़ा करने लगते हैं। आज की स्थिति उनकी इस बात का प्रमाण भी देती है। यहाँ लिखा है कि उनका तो कहा गया बात पहले थे, लेकिन आज के डेट में देखा जाए तो यह बात बिल्कुल ही सही नज़र आ रही है। गांधी का शिक्षा दर्शन भारतीय जीवन पर आधारित था, यानी कि गांधी जी का जो शिक्षा दर्शन है वो भारतीय के जीवन पर आधारित था, इसलिए इसका महत्व कल भी था और आज भी है। यानी कि गांधी जी का जो शिक्षा दर्शन है वो भारत के जीवन में, बिल्कुल भारतीय थे गांधी जी, इसलिए उनके द्वारा जो कहा गया बात है वो आज भी सही है और कल भी सही था। बापू, बापू का मतलब महात्मा गांधी, जो इन्हें राष्ट्र, पूरे राष्ट्र के, भारत के राष्ट्र पिता के रूप में इन्हें मापा जाता है, तो कहीं कहीं से लोग बापू के नाम से भी पुकारते हैं। बापू द्वारा बताए गए शिक्षा के उद्देश्य पाठ्यक्रम शिक्षा विधि को आज भी किसी न किसी रूप में हमारी शिक्षा व्यवस्था को अमल में लाया जा रहा है। यानी बोल रहा है कि बापू के द्वारा जो शिक्षा का उद्देश्य है, जिसमें पाठ्यक्रम है, उसके शैक्षिक दर्शन है, जो बताया गया था, किसी न किसी रूप में हमारी शिक्षा व्यवस्था में इसको अमल कराया जा रहा है, मतलब कि उसको जो है जोड़ा जा रहा है। ये तो था साथियों गांधी जी के शैक्षिक दर्शन। लेकिन क्वेश्चन जब आप देखे होंगे तो गांधी जी के साथ साथ रविंद्रनाथ टैगोर का भी नाम आया है कि रविंद्रनाथ टैगोर के शैक्षिक दर्शन का भी उद्देश्य करें। तो चलिए, मैंने उसका उद्देश्य क्या था या उनके द्वारा क्या बताया गया था, तो चलिए रविंद्रनाथ टैगोर, ये रहा पूरा नाम, इसको शॉर्ट में, संक्षिप्त में टैगोर के नाम से भी जाना जाता है। तो टैगोर मतलब कौन सा, रविंद्रनाथ टैगोर या रविंद्रनाथ ठाकुर। तो इनके अनुसार शिक्षा का अर्थ क्या है, तो रविंद्रनाथ टैगोर परंपरावादी शिक्षा के विरोधी थे, यानी कि ये जो थे ऐसी शिक्षा से विरोधी थे जो परंपरावादी चली जा रही है, यानी कि परंपरा जो है जिस तरह से चलती आ रही है उस तरह की शिक्षा को ये सही नहीं मानते थे। इनके अनुसार पुस्तकों को रख लेना ही शिक्षा नहीं है, यानी कि इनका ये कहना है कि आप मार्केट से, बाजार से पुस्तक को खरीद के रख लीजिए, तो पुस्तक को खरीद लेने से शिक्षा आपको नहीं मिलेगा। अभी तो शिक्षा का यथार्थ अर्थ है, यानी कि इनके द्वारा ये बताया गया कि शिक्षा का सही अर्थ क्या है, तो जीवन का समस्त सृष्टि से सामंजस्य स्थापित करना। इनके द्वारा ये कहा गया है कि जब आपका जन्म पृथ्वी पर हो गया है तो जितने भी जीवन के समस्त सृष्टि हैं, यहाँ तक कि आप जो अजीवित हैं, जैसे कि पानी है, हवा है, मिट्टी है, तो उनको भी आप सही तरह से इस्तेमाल करें। ये नहीं कि पानी है तो आप अगर पानी का गलत यूज कर रहे हैं तो इसको भी रविंद्रनाथ टैगोर ने शिक्षा नहीं कहा, इसको भी डायरेक्ट बोलते तुम्हारे अंदर कोई शिक्षा नहीं है। इसलिए जीवन का समस्त सृष्टि से आपका सामंजस्य स्थापित होना चाहिए। शिक्षा विकास की एक प्रक्रिया है, यानी कि शिक्षा जो है ना एक विकास की प्रक्रिया है। जिस तरीके से आपके बॉडी का ग्रोथ होता है, जिस तरह से आपके शरीर में वृद्धि होती है, उस तरीके से शिक्षा भी है विकास की एक प्रक्रिया। अतः इसके माध्यम से व्यक्ति के निजी तथा सामाजिक आवश्यकता की पूरी होती है। इससे क्या होता है, किसी भी व्यक्ति को अपना अपना खुद का काम या समाज के काम की पूर्ति होती है। शिक्षा द्वारा जब व्यक्ति का अज्ञान नष्ट हो जाता है तभी उसका व्यक्तित्व व्यक्तित्व विशाल और दृष्टिकोण व्यापक होता है। यानी बोल रहा है कि शिक्षा द्वारा जब किसी व्यक्ति का अज्ञान नष्ट हो जाता है, माने अज्ञान नष्ट होना का मतलब क्या, वो ज्ञानी हो जाना, तब उस व्यक्तित्व का विशाल और दृष्टिकोण व्यापक होता है। मतलब कि अगर कोई व्यक्ति जो अज्ञान को खो दिया है, अज्ञान को खोया है, मतलब कि वो ज्ञान को पा लिया है, तो वो व्यक्ति क्या होगा, बहुत ही विशाल, बहुत ही अच्छा और एक अच्छा दृष्टिकोण वाला व्यक्ति होगा। वह घरेलू संकीर्ण दीवारों को तोड़कर ऊंचा उठता है। यानी यहाँ लिखा हुआ है कि घर के सभी लोगों से, घर में कैसी भी मुसीबत हो, अगर वो शिक्षित है, वो कहीं ना कहीं आगे चलकर वो बहुत आगे निकल जाएगा, तोड़कर ऊंचा उठता है और समस्त विश्व को अपना घर समझने लगता है। इसका मतलब ये हुआ कि इतना बड़ा आदमी बन जाता है वो, इतना बड़ा आदमी कि पूरा विश्व उसके अंदर में आ जाता है, एक घर समझने लगता है। माने कि जिस तरह से घरों में मम्मी पापा होते हैं जो एक मुखिया के तौर पे होते हैं, दादा दादी भी होते हैं कहीं कहीं, तो उसी तरीके से आप घर समझने लगता है जो व्यक्ति बहुत आगे तक बढ़ जाता है शिक्षा प्राप्त करके। इस प्रकार शिक्षा मनुष्य को ऊंचा उठाती है। तो इनके अनुसार शिक्षा जो है बहुत आगे तक ले जाती है, इनके द्वारा यही कहा गया बात है। फिर आगे लिखा है कि रविंद्रनाथ टैगोर के अनुसार शिक्षा का क्या उद्देश्य होना चाहिए। तो इनके अनुसार शिक्षा की उद्देश्य निम्नलिखित है। कौन कौन से शिक्षा के उद्देश्य है? तो पहला है संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास, यानी कि इनका उद्देश्य है कि आपके पूरे संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास होना चाहिए। आपके अंदर जितने भी चाल हैं, चलन है, व्यवहार है, नैतिक शिक्षा है, आपका बोलने चालने का ढंग है, सभी चीज़ में विकास होनी चाहिए।
दूसरा है सार्वभौमिक नागरिक बनना, यानी कि जब आप नागरिक बन गए हैं, एक सामाजिक व्यक्ति बन गए हैं, तो सभी तरह से आप बनिए, सभी तरह से लोग उसको अच्छे आपको बोले, तो इसलिए दूसरा था सार्वभौमिक नागरिक बनाना। तीसरा था शारीरिक विकास और चौथा है आध्यात्मिक विकास। आध्यात्मिक मतलब समझते ही हैं, संवेगात्मक विकास। और छठा है व्यवसाय विकास की उद्देश्य और सातवां है सांस्कृतिक उद्देश्य। तो कुल मिलाकर यही टोटल सात तरह के इनके द्वारा दिया गया एक उद्देश्य था। तो साथियों ये थे हम लोगों का आ, इन कंटेम्प्रेरी इंडिया एजुकेशन के मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, जिसमें हम लोगों ने देखा कि महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर के शैक्षिक दर्शन क्या-क्या थे। I hope साथियों आप इसको अच्छे से समझे होंगे। साथियों आज, आज इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं और फिर हम मिलते हैं आपके नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट क्लास में, जो बीएड फर्स्ट ईयर से रिलेटेड और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को हम लाएंगे। तो साथियों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए।